प्रो कबड़ी सीजन 9 की 18th मैच खेली जाने वाली है गुजराज जैंट्स और पुनेरी पल्टन के बीच में इस वीडियो में हम पूरी तरह डीटेल में अनालिसिस करेंगे इस अपकमिंग मैच को जानेंगे हर एक प्लेयर की अब तक क्या स्ट्राटेजी रही थी प्रो कबड़ी में इस टीम की क्या स्ट्राटेजी होने वाली है इस अपकमिंग गेम में इन्च और पूरी तरह डीटेल में अनालिसिस करेंगे इस गेम को सो बिना किसी देरी के लेट स्टार्ट लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अब तक टेलिग्राम चैनल अट दरेट टार्गेट रैंक वन को जॉइन नहीं किया है तो फटाफट से उसे जॉइन कर लीजिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी या फिर आप टेलिग्राम पे जाके अट दरेट टार्गेट रैंक वन भी सर्च कर सकते हो वहाँ पर आपको डेली ड्रीम 11 के लिए टीम्स मिलते रहेंगे अपडेट्स मिलते रहेंगे तो जल्दी से उसे जॉइन कर लीजिए तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं गुजराज जाएंट्स के स्टार्टिंग 7 के बारे में गुजराज जाएंट्स के सेंटर में हमें दिखने वाल है इस टीम के मेन रेडर एचेस राकेश और उनका साथ देते हुए और दो रेडर होंगे चंदरंदरंजीद और लेफ्ट इन पे होंगे प्रतीक दया डिफेंस की बात करें तो राइट कवर पर हो सकते है सौरफ गूलिया और लेफ्ट कवर पर होंगे अकरम शेक और फाइनली दो कॉनर्स की बात करें तो राइट कॉनर पे होंगे शंकर गडाई और left corner पे होंगे रिंको नेक्स्ट हम बात करते हैं पुनेरी पल्टन के starting seven के बारे में पुनेरी पल्टन के center में हमें दिखने वाले इस team के सबसे main raider असलम इनामदार और right end में होगे एक और main raider मोहित गोयत और उनका साथ देते हुए third raider का काम करेंगे मोहमद इसमाइल नभी बक्ष जी हाँ ये इंडिया में आ चुके और अब ये हमें mat पर दिखाई देंगे defense की बात करें तो right cover पर होंगे बाला साहिब शाहजी जादव और left cover पर होंगे संकेत सावन और finally तो corners की बात करें तो right corner पर होंगे अलंकार पाटिल और left corner पर होंगे सुल्तान फजल अत्राचली प्रो कबड़ी में आज तक जितने भी matches हुए हैं उसमें गुजराज जाइंट्स और पुनेरी पल्टन अब तक 10 बार भिड़ चुके हैं जिसमें से 6 matches गुजराज जाइंट्स ने जीते हैं और 3 matches पुनेरी पल्टन ने जीते हैं और एक मुकाबला टाय पे खतम हुआ था गुजराज जाइंट्स की टीम में अब तक हमने ये तो जरूर देखा ही है कि HS Rakesh का performance काफी जादा consistent है, काफी जादा अच्छा है और important भी है गुजराज जाइंट्स की लिए लास्ट मैश में उन्होंने 15 points कमाई थे लेकिन एक और चीज़ है जिसके बारे में मैं point out करना चाहता हूँ लास्ट मैश में महिंद्र गनेश राजपूत को भी chance मिला था और उन्होंने 7 points कमाई थे इस टीम के captain चंदरन रंजीट सब्स्टिट्यूट होकर बाहर बैटे थे और महिंद्र गनेश राजपूत points कमा रहे थे सो क्या पता इस बार महिंद्र गनेश राजपूत हमें starting 7 में ही नज़र आए और अगर नज़र आते हैं तो बहुत potential है उनमें and I know वो अच्छा करेंगे अब इन Raiders का सामना होने वाला है पुनेरी पल्टन के defense से पुनेरी पल्टन का defense काफी हद तक हमें बदला बदला सा दिख सकता है क्योंकि अब Iranian players इंडिया में वापस आ गए है तो इसलिए corner पर होने वाले है सुल्टान फजल अत्रा चली अब left corner पर सिंस सुल्टान फजल अत्रा चली है तो हो सकता है कि right corner और right cover जहाँ पर हम पहले अलंकार पाटिल और बाला साहिब शाहजी जाधव को देखते थे अब हो सकता है कि वहाँ पर अपनी original players आज है जोकी है सोमवीर और अभिनेश नादराजन वेल ऐसा होता है कि नहीं ये तो देखने वाली बात होगी लेकिन left corner पर फजल अत्रा चली के आने की वज़े से defense बहुत ही जाधा मजबूत हो गया है फजल अत्रा चली इस team के defense की read की हड़ी होने वाले है अब इस defense को ये raiders किस तरह से तोड़ पाते हैं ये देखने वाली बात होगी वेरस पुनेरी पल्टन के raiders की बात करें तो उनके पास काफी बढ़िया raiders है असलम इनामदार और मोहिद गयत अपनी best form में चल रहे हैं अपनी team के लिए अच्छे से rate point स्कोर कर रहे हैं और अब तो team में मुहमद इसमाइल नभी बख्ष भी आ गया है गुजरात के defense ने हमें काफी जादा निराश किया है और पुनेरी पल्टन के पास जिस तरह के खतरनाक raiders है उन raiders को अगर रोकना है तो गुजरात को बहुत जादा hard work करना पड़ेगा बहुत जादा planning की जरूरत पढ़ने वाली है बहुत जादा strategy की जरूरत पढ़ने वाली है और अगर इसमें से एक भी चीज अगर कम रह गई तो पुनेरी पल्टन के raiders आसानी से बाजी मार जाएंगे अब पुनेरी पल्टन का defense भी काफी जादा strong है पुनेरी पल्टन के पास raiders भी काफी जादा तगड़े है तो पुनेरी पल्टन के लिए ये काफी जादा आसान होने वाला है इस match को जीतना वेरस गुजरात जैंट्स के लिए ये match एक चुनोती साबित होगी एक ऐसी चुनोती जिसे पार करना बहुती जादा जरूरी हो जाएगा गुजरात जैंट्स के लिए अगर उन्हें लीक टेबल पर उपर आना है तो प्रो कबड़ी सीजन 9 में गुजरात जैंट्स अब तक 2 matches खेल चुके हैं जिसमेंसे वो एक match हा रहे हैं और एक match टाय पे खतम हुआ था और पुनेरी पल्टन भी अब तक प्रो कबड़ी सीजन 9 में 2 matches खेल चुके हैं जिसमेंसे वो एक match हा रहे हैं और एक match टाय पे खतम हुआ था दोनों ही टीम्स अपनी पहली जीत की तलाश में हैं तो अब तक हमने जितना भी कुछ इन दोनों टीम्स के बारे में देखा है, जाना है, उसके इसाब से मुझे लगता है कि इस मैच में जिस टीम को उसकी सबसे पहली जीत मिलने वाली है, वो टीम होने वाली है, पुनेरी पल्टन। आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपको क्या लगता है, कि कौन से टीम जीतेगी। झाल झाल